बातें करते हम खेतों की और उसके रखवाली की।
बाग बगीचा फल फूल और फसलों की हरियाली की।
हम बीजों की बातें करते उत्तम जल संसाधन की।
हम तकनीकी बातें करते फसलों के उत्पादन की।
हर किसान का सपना सच हो जीवन सुखद बनाने को। गांव-गांव के हर आंगन का प्यारा सा ये दर्शन।
गांव-गांव के हर आंगन का प्यारा सा ये
कृषि दर्शन, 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 कृषि दर्शन।
खेत खलिहान सफल किसान कृषि दर्शन कार्यक्रम में आप सभी किसान भाई बहनों का तहे दिल से स्वागत है। रूपा भोजी का जोहार, नमस्कार। आपको इंतज़ार है समाचार का, तो चलिए देर नहीं करते हुए हम आपको लिए चलते हैं कृषि समाचार की ओर।
नमस्कार, कृषि समाचार में आपका स्वागत है। मैं हूं जया। आइए देखते हैं आज कृषि समाचार में क्या है खास। गढ़वा में दुधारू गाय वितरण के लिए 10 मई से होगा पशु मेले का आयोजन। राज्य के किसान जैविक खाद बनाने के लिए ले सकते हैं अनुदान। खीरा के बेहतर उत्पादन के लिए लगाएं उन्नत प्रभेद जापानी लॉन्ग ग्रीन। अब समाचार विस्तार से। गव्य विकास निदेशालय द्वारा गढ़वा के सभी सूचीबद्ध बीपीएल महिलाओं को दो दो दुधारू गाय देने के लिए पशु मेले का आयोजन किया जाएगा। गढ़वा जिला के सोनपुरवा स्थित जिला गव्य विकास कार्यालय परिसर में यह मेला 10 मई से शुरू होगा। इसमें लाभुकों के लिए निर्देश है कि वे मेले में आकर लगातार तीन शाम दुहाई कर अपनी पसंद से गाय खरीदें। राज्य सरकार झारखंड में जैविक खेती और जैविक खाद के उपयोग को बढ़ावा दे रही है। इसके लिए झारखंड के सभी जिलों में उद्यानिकी फसलों की उत्पादन और उत्पादकता बढ़ाने, मिट्टी की उर्वरा शक्ति बढ़ाने और किसानों की आय बढ़ाने के लिए उन्हें स्थानीय स्तर पर उपलब्ध जैविक उपादानों से जैविक खाद बनाने के लिए प्रोत्साहन और अनुदान देने की योजना है। इसके लिए राज्य के किसान अपने जिला के जिला उद्यान कार्यालय से संपर्क कर सकते हैं। जून महीने से यानी बरसात शुरू होते ही खरीफ फसलों की खेती शुरू हो जाएगी। खरीफ फसलों में खरपतवार नियंत्रण के लिए अभी से तैयारी शुरू कर दें। अभी मिट्टी पलट हल से खेत को कोड़ाई कर छोड़ दें। मिट्टी में मौजूद खरपतवार के बीज धूप की गर्मी से मर जाएंगे। अभी पूरे मई महीने से लेकर जून में बारिश शुरू होने से पहले तक पुरजोर धूप और गर्मी रहेगी। किसान इसका लाभ खरीफ की खेती के लिए ले सकते हैं। इस गर्मी में किसान मिट्टी पलट हल से खेत की जुताई करें और मिट्टी को वैसे ही छोड़ दें। इससे खरपतवार के बीज भी मरेंगे और सूक्ष्म जीवाणु और कीटाणु भी मर जाएंगे।
खरीफ का समय अभी एक दो महीने के बाद आने वाला है। खेत की तैयारी किसानों के लिए बहुत ज़रूरी है।
इसलिए गर्मी के दिनों में एक बार खेत को मिट्टी पलटने वाले हल से या अन्य उपकरणों से जुताई करने देने से उनको काफ़ी फ़ायदे होते हैं। मिट्टी में जो उपलब्ध खरपतवार के जो बीज होते हैं, वो मिट्टी के अंदर दबे होते हैं। तो खरपतवार के जो बीज है वही ऊपर आ जाने से, मिट्टी पलटने वाले हल से वो ऊपर आ जाते हैं और उसका धूप में काफ़ी पड़ने से, धूप का असर से वो बीज जो है मर जाते हैं। तो खरपतवार का भी समस्या कम हो जाती है।
खरीफ मौसम में खीरा की खेती के लिए जून से जुलाई तक फसल लगाने का काम कर सकते हैं। झारखंड में खीरा के बेहतर उत्पादन के लिए उन्नत प्रभेद जापानी लॉन्ग ग्रीन, पूस संयोग, बालम खीरा, पूना खीरा या स्वर्ण अगेती लगाएँ। बुआई के लिए अपने खीरा के जिस उन्नत प्रभेद का चुनाव किया है, उस प्रभेद का चार से छह किलोग्राम बीज प्रति हेक्टेयर की दर से लगाएँ। प्रति थाला तीन से पाँच बीज बोएँ, जिनके बीच सवा से डेढ़ मीटर की दूरी रखें। उन्नत प्रभेदों में जापानी लॉन्ग ग्रीन, पूसा संयोग, बालम खीरा, पूना खीरा या स्वर्ण अगेती लगाएँ। इसकी उपज 80 से 120 क्विंटल प्रति हेक्टेयर है। किसान भाई, कृषि यंत्र self propelled vertical conveyor reaper की मदद से अनाज वर्गीय फसल या तेलहनी फसलों को काटने और कटी फसल को कतारबद्ध तरीके से जमीन पर रखने का काम कर सकते हैं। ये इंजन से चलने वाली मानव चलित यंत्र है, जिससे 60 प्रतिशत मजदूरी की बचत और 60 प्रतिशत संचालन खर्च में बचत होती है। आज हम जानेंगे टमाटर फसल में फल छेदक कीटों के रोकथाम के उपाय के बारे में। टमाटर फसल में फल छेदक कीट के नियंत्रण के लिए फूल निकलने पर ट्राइकोडर्मा किलोनिस या ट्राइकोडर्मा ब्राजीलियंस की एक लाख मात्रा प्रति हेक्टेयर की दर से खेत में डालें। ये प्रयोग चार से पाँच बार एक एक सप्ताह के अंतराल पर करें। और अब एक नज़र राज्य के पाँच प्रमुख शहरों के मौसम के मिजाज पर। आज राज्य के पाँच प्रमुख नगरों के अधिकतम और न्यूनतम तापमान कुछ इस प्रकार दर्ज किए गए। रांची का अधिकतम तापमान 32 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 21 डिग्री सेल्सियस। जमशेदपुर का अधिकतम तापमान 33 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 23 डिग्री सेल्सियस। मेदिनीनगर का अधिकतम तापमान 36 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 24 डिग्री सेल्सियस। देवघर का अधिकतम तापमान 31 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 22 डिग्री सेल्सियस। वहीं धनबाद का अधिकतम तापमान 29 डिग्री सेल्सियस और न्यूनतम 23 डिग्री सेल्सियस रहा।
और अब मंडी भाव में आइए नजर डालते हैं अनाजों के भाव पर। आज कृषि उत्पाद बाजार समिति धनबाद लोहरदगा रांची में विभिन्न खाद्यान्नों के थोक भाव कुछ इस प्रकार दर्ज किए गए। मक्का एक हजार तीन सौ तीस रुपए से एक हजार चार सौ साठ रुपए, बैगन आठ सौ रुपए से एक हजार रुपए, महुआ दो हजार आठ सौ रुपए से तीन हजार रुपए, मिर्च तीन हजार पाँच सौ रुपए से चार हजार रुपए, चावल मोटा दो हजार रुपए से दो हजार दो सौ रुपए, चावल मध्यम दो हजार चार सौ रुपए से दो हजार छह सौ रुपए, चावल उत्तम तीन हजार रुपए से तीन हजार तीन सौ रुपए, गेहूं एक हजार छह सौ रुपए से एक हजार आठ सौ रुपए, दाल अरहर छह हजार दो सौ रुपए से छह हजार पाँच सौ रुपए, दाल मसूर चार हजार रुपए से चार हजार पाँच सौ रुपए, दाल चना चार हजार रुपए से चार हजार पाँच सौ रुपए, सरसों तेल नौ हजार पाँच सौ रुपए से दस हजार आठ सौ रुपए, चीनी तीन हजार पाँच सौ रुपए से तीन हजार सात सौ रुपए, आलू आठ सौ रुपए से एक हजार दो सौ पचास रुपए और प्याज सात सौ रुपए से एक हजार दो सौ पचास रुपए प्रति क्विंटल रहा। कृषि समाचार में आज इतना ही। अगले दिन अगले अंक में फिर से मुलाकात होगी कुछ ताज़ा तरीन खबरों के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाजत। नमस्कार, जोहार।
जानकारी का पिटारा तो खुल चुका है और जब किसान भाई बहनों के लिए है तो ये तो जाहिर है खेत खलिहान से संबंधित ही होगा। तो इस बार की जानकारी हम कुछ खास देने जा रहे हैं। आज की जानकारी है गर्मा लत्तेदार सब्जियों की टपक विधि द्वारा कैसे हम सिंचाई कर सकते हैं इस बारे में। तो आइए देखिए, गौर कीजिए और लाभ उठाइए।
किसान भाइयों नमस्कार, आपका हमारे कार्यक्रम कृषि दर्शन में बहुत बहुत स्वागत है। किसान भाइयों, आज हम आपको बताएंगे कि गर्मा लत्तेदार सब्जियों में टपक सिंचाई प्रबंधन किस प्रकार करें।
झारखंड एक ऐसा प्रदेश है, यहाँ पर जो झारखंड की जो भौगोलिक क्षेत्र है लगभग 79,000 स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ है, जिसका वन थर्ड जिसे एक तिहाई भाग में सिर्फ खेती किसान भाई करते हैं। उसमें भी सिंचाई की जो सुविधा है, जो गांव में या शहर गांव में सिंचाई की सुविधा है वो सिर्फ 10 से 12 परसेंट ही उपलब्ध है। तो इस परिप्रेक्ष्य में किसान भाइयों को जो गर्मी में लत्तर की सब्जियां उगाते हैं उसमें ड्रिप सिंचाई का, ड्रिप इरिगेशन जो सिस्टम है, ड्रिप इरिगेशन मेथड, उसका काफ़ी महत्वपूर्ण रोल हो जाता है, ताकि कैसे कम पानी में किसान सब्जियों की खेती और आसानी से कम श्रम लगाकर और कम पूंजी में और कम समय में कैसे सिंचाई प्रबंधन करेंगे, ये काफ़ी उनके लिए उपयोगी है। ड्रिप सिंचाई एक ऐसी तकनीक है जिसमें सिर्फ रूट जोन, जो पौधों का रूट जोन है, सब्जियों का जो रूट जोन जिसको बोलते हैं, जड़ क्षेत्र हिंदी में बोल सकते हैं, रूट जोन में बहुत ही धीमी गति से फ्रिक्वेंट मतलब बार बार हम लोग रूट जोन में पानी देते हैं और इसमें बूंद बूंद पानी डायरेक्टली रूट जोन में जाता है, जिसमें किसानों को 50 से 60 परसेंट पानी की बचत होती है। इसके अलावा जो श्रम उसमें जो ज़रूरत होती है वो काफ़ी कम हो जाता है। और सबसे बड़ी फ़ायदा है किसानों को कि खरपतवार जो उसमें सब्जियों में निकलते हैं, अगर हम ड्रिप सिंचाई का व्यवहार करते हैं तो उसमें खरपतवार काफ़ी कम निकलते हैं। चूँकि पानी रूट जोन में जा रहा है, बाकी ज़मीन सूखी हुई है, उसमें खरपतवार निकलने का कोई संभावना नहीं है, इसलिए खरपतवार भी कम निकलते हैं, समय की बचत होती है और कम पानी में, और इसमें जो उपलब्ध जो उसमें जो इसमें जो ये है नमी नमी है, उसका सही उपयोग कर पाते हैं।
ओपी सर, हमारे किसान भाई जानना चाहेंगे जो मशीन के द्वारा पंप से सिंचाई खेतों में होती है और उसके अपेक्षा ड्रिप इरिगेशन जो करते हैं, उन दोनों में फसलों पर क्या प्रभाव पड़ता है, क्या अंतर होता है?
अभी तक किसान भाई जो परंपरागत तकनीक से खेती करते आ रहे हैं, उसमें पंपों के द्वारा लिफ्ट सिंचाई पंप या जो साधारण पंप है उसके द्वारा वो पानी को खेतों में सरफेस सतह पर डालते हैं, पूरे खेत में पानी जाता है और काफ़ी पानी उसमें ज़रूरत पड़ती है। लेकिन इसमें और भी जो उनको नुकसान होता है कि जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, जो सॉइल में मिट्टी में जो उपलब्ध न्यूट्रिएंट हैं, अगर हम सरफेस इरिगेशन करते हैं, फ्लड इरिगेशन करते हैं, तो वो काफ़ी न्यूट्रिएंट जो है ज़मीन के नीचे चला जाता है और एक जगह जमा होकर और जो मिट्टी में जो एसिडिटी है, जो सॉइल जो बोलते हैं एसिडिक हो गया या अल्कलाइन हो गया, तो सॉइल में जो न्यूट्रिएंट्स उपलब्ध हैं उसका यूनिफॉर्म जो डिस्ट्रीब्यूशन है, जो एक समान रूप से मिट्टी के अंदर आ, उसका डिस्ट्रीब्यूशन है, वो सरफेस इरिगेशन में नहीं हो पाता है। लेकिन ड्रिप इरिगेशन में चूँकि माइक्रो न्यूट्रिएंट जो एक समान रूप से रूट जोन में फैला हुआ होता है, इसलिए पौधों का विकास भी आ, उसके अनुसार अच्छा होता है।
तो हमारे किसान भाइयों को ये बताएँ कि यहाँ पे अलग-अलग प्रकार की मिट्टी है, तो इस मिट्टी के हिसाब से ड्रिप इरिगेशन का क्या महत्व है?
मिट्टी के अनुसार जैसे किसान भाई अभी जो गर्मी के दिन में लत्तर की सब्जी लगाए हैं, इसमें मिट्टी जो उनके पास उपलब्ध है, उनकी मिट्टी की जांच करा लें और उनमें मिट्टी की जांच के आधार पर जो जो फर्टिलाइज़र डोज उन्हें अनुशंसा कृषि विज्ञान केंद्रों के माध्यम से दिया जाता है, उसके अनुसार ड्रिप इरिगेशन में पानी के साथ साथ वो हम लोग जो न्यूट्रिएंट हैं, जो पौधों के लिए आवश्यक न्यूट्रिएंट हैं, उसमें पानी के साथ साथ दिया जा सकता है, उसको अलग से देने की ज़रूरत नहीं है। और फर्टिलाइज़र यूज एफिशिएंसी भी इस पत्ती में काफ़ी बढ़ जाती है, उसका सही डिस्ट्रीब्यूशन होता है, सही खेतों में डिस्ट्रीब्यूशन होता है। जबकि जो परंपरागत विधि है, हाथों के द्वारा जो वो खेत में फर्टिलाइज़र को छिड़कते हैं, उसमें रूट जोन में नहीं जा पाता है, रूट से अलग हो जाता है और उसका सही प्रबंधन जो मैनेजमेंट है, न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट किसान भाई नहीं कर पाते हैं। इसलिए ड्रिप इरिगेशन में पानी के साथ साथ जो सॉल्युबल न्यूट्रिएंट हैं उसको अगर हम देते हैं तो उसमें किसानों को न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट अच्छी तरह से हो जाता है और पौधों का विकास भी और पौधों का जो उपज है उस पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। क्योंकि न्यूट्रिएंट मैनेजमेंट और वाटर यूज एफिशिएंसी दोनों, जिसको हम लोग फर्टिगेशन कहते हैं, इसमें फर्टिगेशन जो तकनीक है उसमें पानी के साथ साथ फर्टिलाइज़र भी हम लोग साथ साथ देते हैं, तो पौधों के लिए काफ़ी उसमें ज़रूरत है पानी का और न्यूट्रिएंट का। तो इसमें साथ साथ देने से उसमें पौधों का विकास भी तेज़ी से होता है और उपज भी किसानों को अच्छी मिलती है।
तो मेरा एक सवाल है यहाँ पर कि मिट्टी कहीं बलुई होती है, कहीं चिकनी मिट्टी होती है, तो इस मिट्टी में कहीं पानी ज़्यादा सोखती होगी और कहीं कम, तो ऐसे में किसान भाइयों को इससे प्रभाव पड़ता है क्या, पानी कहीं ज़्यादा और कहीं कम?
जैसे मिट्टी अगर सैंडी सॉइल है तो उसमें पानी काफ़ी तेज़ी से अंदर जाता है और जो दोमट सॉइल है, एलुवियल सॉइल है, उसमें काफ़ी धीरे धीरे जैसे इन्फिल्ट्रेशन रेट बोलते हैं, पानी का जो अंदर जाने का जो रेट है वो वो उसमें अलग अलग होता है। हर एक सॉइल का जो मूवमेंट है पानी का, जिसको इन्फिल्ट्रेशन बोलते हैं, वो अलग अलग होता है, हर एक मिट्टी का अलग अलग होता है। तो जिस मिट्टी का इन्फिल्ट्रेशन रेट अधिक है उसमें हम लोग ड्रिप इरिगेशन का प्रयोग नहीं करते हैं और जिसमें इन्फिल्ट्रेशन रेट मिट्टी का कम है उसमें हम लोग ड्रिप इरिगेशन का प्रयोग करते हैं।
झारखंड में हमारे हमारे सरकार के द्वारा ड्रिप इरिगेशन का अभी क्या कि, क्या संभावनाएँ हैं?
ड्रिप इरिगेशन झारखंड सरकार में अभी काफ़ी इसकी किसानों को प्रोत्साहित करने के लिए सरकार के द्वारा ये काफ़ी ये सरकारों किसानों को सब्सिडी के रूप में किसानों को दिया जा रहा है। इसमें 90 परसेंट किसानों को अनुदान मिलती है। जैसे एक एकड़ में किसान अगर लगाना चाहते हैं, एक एकड़ में सब्जी का खेत में या कोई भी फसल में लगाना चाहते हैं, तो इसमें जो खर्च है लगभग साठ से सत्तर हज़ार रुपये आते हैं। उसका दस परसेंट मतलब छः से सात हज़ार रुपया सिर्फ किसानों को इसमें शेयर देना पड़ता है। बाकी सरकार द्वारा नब्बे परसेंट मतलब लगभग पचपन, चौवन, पचपन हज़ार रुपया उनको सरकार देती है, उन लोगों को सब्सिडी मिल जाती है। तो ये बहुत ही अच्छी तकनीक है, खासकर लत्तेदार सब्जियों में, जहाँ पर गर्मी के दिनों में पानी की अनु उपलब्धता जो है काफ़ी समस्या होती है, उस समय ड्रिप इरिगेशन लगाकर और किसान इसका भरपूर फ़ायदा ले सकते हैं। सभी किसान भाइयों को इसके बारे में जानकारी लेने के लिए कृषि विज्ञान केंद्रों से भी ज़रूरत जानकारी मिलती है।
ओपी सर, आपने हमारे किसान भाइयों को बहुत ही अच्छी जानकारी दी कि वो टपक सिंचाई कैसे करें और सरकार इनके लिए क्या कुछ करे। आपको इतनी सारी जानकारी देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
जी हाँ, बारी है दूसरी जानकारी की। जी हाँ, इस बार की जानकारी भी कुछ फल फूलों से संबंधित है। जी हाँ, नए फल बाग लगाने की वैज्ञानिक विधि के बारे में आज हम आपको जानकारी दिलवाने जा रहे हैं। जी हाँ, तंदुरुस्त रहिए, हमारा ये जानकारी देखिए।
डॉक्टर साहब, किसान भाइयों को आप बताएँ कि फलबाग लगाने की विधि क्या है, उसके लिए क्या आधारभूत संरचना की ज़रूरत है।
फलदार पौधे का महत्व और झारखंड के, खास करके झारखंड के परिदृश्य में तो बहुत ज़्यादा मतलब कि कृषि में बहुत अच्छा स्थान रखता है। इसलिए कि खाद्यान्न के उत्पादन में फ़िलहाल तो मतलब कि झारखंड लगता है कि अपने आत्मनिर्भर निर्भरता की ओर मतलब कि बढ़ रही है। लेकिन जहाँ तक सवाल है फलों का तो फलों में हम थोड़ा पिछड़े हुए हैं और तो फलदार वृक्षों का खास करके मतलब आम, अमरूद, बेर, बेल, आंवला, पपीते, इन सब मतलब कि फलों का जो है खेती जो है वो हम बहुत मतलब कि यहाँ
अच्छी मात्रा में कर
सफलतापूर्वक मतलब कर सकते हैं। तो जहाँ तक सवाल है मतलब कि सभी सभी लोग अगर फलों की चर्चा किया जाए तो फलों में आम हम उसका मतलब स्थान सबसे ऊपर रखते हैं। इसलिए कि आम जो है खास करके विशेष मतलब कि ज़्यादा परेशानियाँ तो सभी फलों में उगाने में है, लेकिन आम थोड़ा आसानी ढंग से मतलब सभी तरह का लगभग जो मध्यम ज़मीन हमारा है या ऊपरी ज़मीन, इन सभी ज़मीन दोनों प्रकार के जो है टाड़ और मध्यम, ये दोनों ज़मीन में हम बहुत सफलतापूर्वक कर सकते हैं। जहाँ तक सवाल है अभी वैज्ञानिक मतलब कि विधियों का, खास करके लगाने की, तो औसतन आम तो जो है अगर हम आप किताबों के माध्यम से या और किसान डायरी के माध्यम से जाएँगे तो उसमें स्पेसिंग अलग दिखाई पड़ेगा। उसमें दस दस मीटर जो पौधे से पौधे की दूरी और कतार से कतार की दूरी भी दस मीटर, इस तरह की दूरियों पर लगाया जाता है। लेकिन चूँकि इसके बीच में काफ़ी स्पेस बच जाते हैं और उस स्पेस में जो जगहों जगह है उसको हम चार पाँच साल मतलब खेती बढ़िया से मतलब कर सकते हैं। तो एक समझिए एक फलों फल वृक्षों पर आधारित एक कृषि वानिकी पद्धति का रूप ले लेता है, तो ये भी वो भी बहुत ही अच्छा है। लेकिन अभी लोग खास करके जो है फलबाग में ज़्यादा एरिया, ज़्यादा मतलब अपना क्षेत्र मतलब कि ज़्यादा नहीं लगाना चाहते हैं, तो इस क्रम में वो अपने जो फलदार पौधे की जो अंतराल है, पौधे से पौधे लगाने की दूरियाँ हैं, उसको मतलब कि हम थोड़ा कम करेंगे और उसको जो है अलग अलग घनत्व में, जैसे प्रति इकाई भूमि पे अगर हम पौधे को ढाई मीटर ढाई मीटर के अंतराल पे अल्ट्रा हाई डेंसिटी, इसको अल्ट्रा हाई डेंसिटी तकनीक बोला जाता है। पौधे से पौधे की दूरी जो है दो ढाई मीटर और कतार से कतार की दूरी ढाई से तीन मीटर मतलब रख करके भी हम आम का मतलब कि जो है फल बाग लगा सकते हैं। जहाँ तक मतलब कि फल बाग लगाने की बात है तो उसके लिए किसान भाई मैं ये कहूँगा कि अगर आप इच्छुक हैं इस दिशा में आगे बढ़ना चाहते हैं तो सबसे पहले जहाँ फल बाग आप लगाना चाहते हैं वहाँ पर थोड़ी सिंचाई की व्यवस्था आप देख लें कि हमें चार पाँच इरिगेशन, चार पाँच जो है सिंचाई हम साल में कम से कम दे सकेंगे, तो वैसे ही क्षेत्र का चयन करें। और दूसरा है कि जिस क्षेत्र में आप लगाना चाहते हैं उसकी घेरेबंदी एकदम निश्चित तौर पर मतलब उसमें एक बाड़ लगाएँ, क्योंकि बाड़ लगाने से हमारे जो है फल बाग और जो फल जो उसमें फलदार पौधे लगाएँगे वो सुरक्षित रहेंगे और हमारा जो उद्देश्य है फल बाग लगाना और लगा करके उससे जो है फल प्राप्त करना, खास करके जो मीडियम लैंड है और अपलैंड है, तो इन दोनों स्थिति में बाग जो है हम सफलतापूर्वक लगा सकते हैं। जहाँ तक मतलब कि मिट्टी का सवाल है तो झारखंड का लगभग मतलब सभी हिस्सों में जो खास करके ये जो आम का मतलब कि जो है फल, इसको हम उगा सकते हैं। इसमें मिट्टी में अब है मिट्टी तो ठीक है, कहीं की कहीं मिट्टी का माध्यम अम्लीय है, कहीं का थोड़ा सा मतलब कि जो है न्यूट्रल है, कहीं थोड़ा सा क्षारीय है। तो इस स्थिति में क्षारीय मिट्टी लगभग झारखंड में नहीं के बराबर है, कुछ पॉकेट छोड़ करके, लेकिन अम्लीयता है और लगभग अम्लीयता मतलब किसी न किसी रूप में ये ऊपरी ज़मीन और मध्यम ज़मीन में है। जहाँ तक सवाल है मिट्टी का, तो मिट्टी मतलब कि वो मायने तो रखता है, आधार वही है, लेकिन उस मिट्टी में अगर हम मतलब कि जो है जैसे मतलब इसके गड्ढे, गड्ढे का आकार, सबसे पहले फलदार पौधे लगाने के लिए गड्ढे की खुदाई करेंगे। तो जैसा कि मैं कहा कि पौधे से पौधे अगर अल्ट्रा हाई डेंसिटी कम ज़मीन में आप ज़्यादा फलदार पौधे आम के पौधे लगाना चाहते हो तो पौधे का अंतराल को कम करना होगा, वो ढाई मीटर, पौधे से पौधे की दूरी ढाई मीटर और गड्ढे से कतार से कतार, जो पौधे का कतार रहेगा उस दोनों के बीच में ढाई से तीन मीटर आप रख सकते हैं। ऐसी स्थिति में जो है हम मतलब कि फलदार पौधे अगर लगाएँगे तो कम एरिया में, कम क्षेत्रफल में हम अधिक पौधे को समावेशित करके अधिक फल बनाने प्राप्त करने का हम ए, कम समय में अधिक फल प्राप्त करने का जो है हमारा ये योजना रहेगा, हमारा लक्ष्य रहेगा।
कर पाए।
जहाँ तक सवाल है गड्ढों का, तो गड्ढे का आकार हम मतलब कि जो है ढाई फीट लंबा, ढाई फीट चौड़ा और ढाई फीट गहरा, ऐसे अगर हम प्रत्येक गड्ढे को बना लेते हैं जो हम लगाएँगे तो मतलब कि हम इसमें मतलब कि सफल हो जाएँगे, प्रारंभिक सफलता मिल जाएगी।
ऐसे जगहों पे
फिर
डॉक्टर साहब आप ये बताएँ कि जो फलदार वृक्ष लगाते हैं वो जब पौधा विकसित हो जाता है उसके बाद क्या-क्या संभावनाएँ होती है कि फल को नुकसान होता है, कीटाणु लग जाते हैं या फिर कम फसल हो पाती है।
बिल्कुल बिल्कुल आपने सही बोला, किसान चूँकि इससे बहुत मतलब कि ग्रसित रहते हैं। सबसे पहले है कि मिट्टी गड्ढा बना लें, गड्ढे का मतलब कि मिट्टी निकाल करके और फिर उसमें मतलब प्रत्येक गड्ढे पंद्रह से बीस ग्राम के किलो लगभग सड़ा हुआ कंपोस्ट, सड़ा हुआ कंपोस्ट वो हो जिसमें कि बदबू वगैरह ना हो, तो वो सड़ा हुआ कंपोस्ट डालें। अगर वर्मी कंपोस्ट मिलता है तो पाँच से सात के जी प्रति गड्ढे आप इसको डाल करके और उस गड्ढे को भर दें बरसात से पहले। बरसात अगर बरसात आ जाए तो उसमें मतलब कि पानी जाने दीजिए, जब गड्ढा पूरी तरह से भर जाएगा, गड्ढे में जो हवा है वो वो निकल जाएगा बाहर। और जुलाई के महीने में प्रथम सप्ताह में फिर आप मतलब कि पौधे का रोपण करें। और रोपण के समय प्रत्येक मतलब कि पौधे के साथ 25 से 30 ग्राम डीएपी और 25 से 30 40 ग्राम के आसपास पोटास, ये दो रासायनिक खाद ही केवल डालें। और कीट कीट खास करके दीमक वगैरह से बचने के लिए या अन्य मतलब हानिकारक जो पौधे के लिए हानि पहुंचाने वाले कीट हों बचने के लिए दानेदार जो कीटनाशक है वो रीजेंट है, कार्बोफ्यूरान है, उसका जो है पंद्रह से बीस ग्राम प्रत्येक गड्ढे, कुछ गड्ढे में डाल दें, कुछ मिट्टी में मिला दीजिए, ऐसे करके मतलब कि हम इसको मतलब करेंगे।
उनका उपयोग किया जा सकता बचा सकते
और इसका जो है साथ साथ जो हम मतलब कि कम दूरी पर जो पौधे लगा रहे हैं, जो कम क्षेत्रफल में हम अधिक पौधों की संख्या से अधिक फल प्राप्त करने का जो मेरा लक्ष्य है, उसको प्राप्त करने के लिए हम जो पौधे पौधा का रोपण करेंगे वो बड़े बड़े पौधे का रोपण करेंगे और उस पौधे को बांस की फट्टी दो तरफ से दे करके उसको खड़ा रहने के लिए सहारा देंगे। ये काम हमें लगातार दो वर्षों तक करना है। इससे क्या होगा कि हमारा पौधा मतलब सीधा खड़ा रहेगा, ये पहला लक्ष्य है। दूसरा है कि इसमें रासायनिक खाद डालने का, तो हम किसान भाई आपको मतलब कि एक सलाह देना चाहूँगा, कहना चाहूँगा कि दो साल तक किसी प्रकार का रासायनिक खाद, खास करके यूरिया, तो आपको बिल्कुल नहीं डालना है।
उसका उपयोग नहीं करें।
और ज़्यादा से ज़्यादा आप जो है, वैसा मैं बताया कि प्रत्येक वर्ष 25 से 30 ग्राम मतलब कि डीएपी और प्रथम वर्ष मतलब कि 25 से 30 40 ग्राम तक पोटास, दूसरे वर्ष जो है 50 से 60 ग्राम तक पोटास डालें केवल। और इसके सिवा आप यूरिया जैसी खाद का इस्तेमाल न करें और कंपोस्ट का मतलब कि इस्तेमाल करें।
उससे अच्छा फसल प्राप्त कर सकते हैं।
इससे क्या होगा कि पौधे का जड़, पौधे के जड़ के पास का हिस्सा तना जो है मजबूत होगा।
कैसी लगी जानकारी? अच्छी थी ना? हमारे पास जानकारियाँ और भी हैं, लेकिन आपको तो पता ही है वक्त की कमी है। अगली जानकारी हम आपको अगले अंक में ज़रूर दिलवाएंगे, ये हमारा वादा है। तब तक आप फटाफट कागज़ और कलम उठा लीजिए ताकि आप हमारा पता नोट कर सकें। हमारा पता है कार्यक्रम KRISHI DARSHAN, कृषि प्रकोष्ठ द्वारा केंद्र निदेशक, दूरदर्शन केंद्र, रातू रोड, रांची, पिन संख्या आठ तीन चार शून्य शून्य एक। तो अब मुझे और मेरी पूरी टीम को दीजिए इजाज़त। नमस्कार, जोहार।